इन यूपी और 53% 53% इन दिल्ली। तो ये वोट परसेंटेज है। अब मैं जरा आप यहाँ से पूछ रही हूँ, मैं आपके पास आऊँ आशुतोष जी, उससे पहले जरा जनता के बीच, क्योंकि आज दिल्ली में महाभारत हो रही है, जरा बताइए मैम, आप लोग यहाँ पर जो मैंने बात कही, एक यहीं आपके बीच में से ही आवाज उठी कि भाई पाकिस्तान से समर्थन क्यों, दिल्ली वालों का समर्थन किसके साथ है, क्यों है,
दिल्ली वाले का समर्थन मोदी के साथ ही है ज़्यादा।
क्यों?
सारे काम ही उनके अच्छे हैं लगते हैं। और तो केजरीवाल को कौन पूछ रहा है, वही जैसे उन्होंने भी बताया कि सारी भ्रष्टाचारी कर रहा है और क्या कर रहा है सारा। हाँ।
हाँ हाँ बताइए,
इनसे दो चार काम भी तो पूछ लीजिए किसी से क्या काम करें हैं।
आप आइए, आगे आइए। हाँ
सब ये चीज़ काम अच्छे हैं, काम अच्छे हैं, काम अच्छे हैं, क्या काम है ये तो पता लगे। एक काम पूछिए, दो काम पूछिए।
जो
ऐसा है कि जो विपक्ष है वो इस प्रकार से है कि कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा और भानुमति ने कुनबा जोड़ा। दूसरी तरफ क्या है, आप देखिए आतिशी जी कह रही हैं कि जी एलजी के ऑर्डर से जो है वोटिंग स्लो हो रही है, और आपने खुद ही अभी आंकड़े बताए हैं जो बता रहे हैं।
हाँ, ये आज बड़ी खबर है।
और सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार विकासपुरी का जितना भी, या दिल्ली का, मैं ये कहना चाहूँगा दिल्ली का जितना पढ़ा लिखा वोटर है वो निकल के आया है और हर बूथ के ऊपर लाइनें लगी हुई हैं। स्वयं मुझे 1 घंटा लगा है अपनी वोट को पोल करने के लिए। तो ये साफ संकेत दे रहा है कि दिल्ली की जनता जो है वो मोदी जी से प्रभावित है। कारण है उनका कुशल नेतृत्व, उनकी सशक्त व्यक्तित्व उनका, और जिस प्रकार से।
पर ये तो फिर ये तो आम आदमी पार्टी या कांग्रेस भी कह सकती है हमारा वोटर है, ये कैसे पता है कि आप bjp का वोटर है?
भ्रष्टाचार की जड़ उखाड़ी है, जो कुरेद के जमी हुई थी भ्रष्टाचार उखाड़ी है, अगली टर्म में पूरा खत्म कर देंगे हिंदुस्तान से। और हिंदू धर्म का पुनर्स्थापना किया है, राम मंदिर किया है, जो हिंदू धर्म सो गया था उसको जगाया है, सब दबाया था उसको जगाया है, बहुत कुछ किया हिंदू धर्म के बारे में।
ये देखो ताली बजा रहे हैं वो लोग, ये जो महिलाएं ताली बजा रही हैं, जरा बताइए आपको लगता है वो कह रहे हैं कि ये जो राम मंदिर का मुद्दा है, ये मुद्दा है?
देखो मोदी जी ने इतने सिर्फ सड़कें ही नहीं बनाई, इतने एयरपोर्ट बना दिए, इतने एम्स बना दिए, इतने कॉलेज बना दिए।
हाँ हाँ,
बताओ इसमें सिर्फ मुसलमान या हिंदू देख के कोई चलता है? सारे लोग चलते हैं उस पे।
बड़ी बात है, बड़ी बात है। अच्छा ये बताइए जरा, आपको लग रहा है कि राम मंदिर मुद्दा है जैसा है वो भाई साहब ने कहा?
राम मंदिर तो मुद्दा है ही है एक, इसमें कोई शक नहीं है। उन्होंने, मोदी जी ने बड़े स्ट्रिक्ट होके बड़े काम करवाए हैं लोगों से, और तभी लोग लातों के।
नहीं, भाई साहब यहाँ बोल रहे हैं कि आप लोग काम बोलते हैं लेकिन काम
कि जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे जो आता है वही आगे एक्सप्लेन कर देते हैं। अभी
कह रहे हैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाला ज्ञान दे रहे हैं आप लोग, आपको काम नहीं पता है।
1 लाख आदमी आज अयोध्या में जा रहा है, 4 धाम यात्रा पे डबल यात्रा हो गई है, 1 लाख से ऊपर आदमी जा रहा है। ये हिंदू धर्म।
नंबर इकोनॉमी से 5 नंबर पे वो लेके जा रहे हैं, 5 नंबर पे आ चुकी है। और ये कहते हैं मोदी को हटाएंगे, वो कहते हैं मैं तरक्की करूंगा, सबका साथ सबका विकास है, ये कहते हैं ये राजनीति दूसरी।
देखिए सर आपका जवाब दे दिया, वो कह रहे हैं 5वें नंबर पे ले आए, आपको अभी भी डाउट है।
पर कैपिटा इनकम चेक करिए, इंडिया कहाँ पे स्टैंड करता है।
हाँ मैं एक बार आशुतोष जी के पास जा रही हूँ।
हाँ, पर कैपिटा इनकम।
आशुतोष जी बहुत दिनों बाद आप महाभारत में आए हैं तो स्पेशल welcome, आते रहिए। मैं आपसे पूछूंगी, आज योगी जी ने कहा है, यहाँ पर एक यहाँ पर एक सज्जन ने कहा कि वो भानुमति के कुनबे की तरह है विपक्ष, तो मैं आपसे पूछ रही हूँ, आज जो योगी आदित्यनाथ ने हमला बोला है कि आज बड़े हाथ में हाथ डालकर प्रचार हो रहा है, 4 जून के बाद वो अलग हो जाएंगे, राहुल गांधी और अखिलेश यादव के लिए कहा।
नहीं देखिए, जब से चुनाव शुरू हुआ है तब से भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं उनके वैसे ही बोल बिगड़ चुके हैं। जब देश का शीर्ष नेता, भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेता ये बात कहने लगे कि वो आपका मंगलसूत्र खींच के लेके चले जाएंगे, वो आपकी भैंस छीन के चले जाएंगे, तो भी योगी जी भी कुछ भी बोल सकते हैं।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी के बिगड़े बोल सबको समझ में आ रहे हैं कि वो दहशत में है।
हम्म
आज जिन 14 सीटों पर चुनाव हो रहा है उसमें पहले से ही इंडिया गठबंधन आगे बढ़ चुकी है। 5 सीट हम पहले ही जी इनको हरा चुके हैं पिछली बार, और लगे हाथ ये बची जो 9 सीटें वो भी हरा रहे हैं।
हम्म
और योगी जी को तो परेशानी है। देखिए, योगी जी को परेशानी है क्योंकि योगी जी के पीछे न केवल विपक्ष पड़ा हुआ है, भारतीय जनता पार्टी का 90% लोग पड़े हुए हैं। वो खुद इंतजार कर रहे हैं कि 4 जून हो और यहाँ से उनकी विदाई हो। तो योगी जी अब सिर्फ अपनी स्थिति संभाल रहे हैं, चुनाव अब संभलने वाला है नहीं, क्योंकि चुनाव बहुत पहले ही जनता आगे लेके जाके चुकी है और भारतीय जनता पार्टी को इस देश से हटाने का काम जनता कर चुकी है।
हम्म
इसलिए इन सब का कोई मतलब नहीं रह गया है कि कौन क्या कह रहा है, कौन क्या कह रहा है। झमाझम वोट की बारिश हो रही है और चुपचाप भारतीय जनता पार्टी 4 जून को इस देश से सफाया हो रहा है उसका।
हम्म नहीं आशुतोष जी, मेरा स्पेशल इंटरेस्ट आज की जो आज यूपी में जिन सीटों पर वोटिंग हुई है, क्योंकि पिछली बार यहाँ से आपके खाते में कोई सीट नहीं गई थी, तो इस बार यहाँ जो 14 सीटों पर वोटिंग हुई है उसके लिए आप क्या सोचते हैं? जो आप इंडिया गठबंधन कह रहा है कि 300 छू लिया, तो उसमें कुछ एडिशन होगा यहाँ पर?
नहीं, आपकी थोड़ी सी हाँ
जी।
नहीं, थोड़ी सी आपकी जानकारी मैं दुरुस्त कर दूं कि पिछली बार जो आज 14 सीटें हो रही हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी आजमगढ़ हार गई थी, उसमें अम्बेडकर नगर हार गई थी, श्रावस्ती हार गई थी, लालगंज हार गई थी और जौनपुर भी हार गई थी।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी हार गई थी बहुत बुरी तरीके से।
हम्म
अब जो बची सीटें हैं उसमें स्थिति और भी नाजुक हो गई है। आप देखिए, मछली शहर में खाली 182 वोट से जीते थे, आज तो वो भी बताया कि वो भी जीत हार रहे हैं। बस्ती में क्या हालत है वो खुद ही दिख रहा है। माननीय हरीश द्विवेदी जी जो है लड़ाई करने आ रहे हैं बूथ एजेंट से। उसके बाद डुमरियागंज में क्या हालत है वो भी आपको समझ में आ रही है। तो कुल मिला के भारतीय जनता पार्टी इन 14 सीटों में शायद कोई एक कहीं सीट जीत जाए, लेकिन मुझे लग नहीं रहा है कि इन 14 सीटों में, क्योंकि पूर्वांचल वैसे भी भारतीय जनता पार्टी का सबसे कमजोर रहा है।
हम्म मैं सबसे कमजोर है। ममता जी, जरा एक बार आपसे रिएक्शन लूं, क्योंकि फिर मुझे लोगों के बीच वापस जाना है।
मेरा ऑडियो मिल रहा है?
वो कह रहे हैं कि यहां से ये वीक लिंक साबित होगा bjp के लिए, जो आखिरी 2 चरण बचे हैं। जरा इस पर बताइए, क्योंकि हम सिर्फ दिल्ली की बात नहीं कर रहे हैं, हम पूरे देश की एक राष्ट्रीय तस्वीर की बात कर रहे हैं। क्या ये 2 चरण खेल बदल सकते हैं? ममता जी।
जी, धन्यवाद सुचरिता जी। देखिए, जनता जनार्दन होती है और आप जनता से घिरी हुई हैं भारतवर्ष की राजधानी में, और जो उनके मुखारबिंद से निकल रहा है वो सच है कि आएंगे तो मोदी जी ही। अभी मेरे बड़े भाई ने झमाझम की बात करी तो मैं उनको ये बता देती हूँ, सही बोला आपने, झमाझम वोटों की बरसात हो रही है, दमादम तीसरी बार देश के आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार आ रही है और फटाफट विपक्ष अपना बोरिया बिस्तरा उठा करके भाग रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक की बात नहीं है। अब जहां तक ये बोल रहे हैं कि पूर्वांचल की स्थिति खराब है, यहाँ की स्थिति खराब है, वहां की स्थिति खराब है, मैं अपने भाई को सिर्फ यह बोलना चाहती हूं कि आप 17 याद कर लीजिए, 19 याद कर लीजिए और 22 याद कर लीजिए। आप लोगों ने इससे बड़ी बड़ी बातें बोली थी, इससे बड़े बड़े दावे किए थे, लेकिन हुआ क्या? हुआ वही जो सारे देश ने देखा। कौन जीता? योगी जी और मोदी जी की सरकार जीती, यानी डबल इंजन की सरकार जीती, यानी विकासवाद जीता, और जनता जनार्दन ने उसी को सत्ता सौंपी है जिन पर उनको भरोसा है। तो मेरे भाई, ये तो हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, जो सच होता है वो दिख ही जाता है। अब थोड़ा सा मैं बात करूंगी arvind kejriwal जी पर, क्योंकि सर्विस बैकग्राउंड से आती हूँ और लगातार इनके लिए जो पाकिस्तान से प्रेम निकलता है सुचरिता जी, उस पर थोड़ा सीरियसली बात करनी जरूरी है। जिस दिन केजरीवाल जी अंतरिम बेल पर आए थे, उस दिन भी फवाद चौधरी ने अपना समर्थन दिखाया था जी, समर्थन दिखाया था उस दिन भी फवाद चौधरी ने, और hashtag Kejriwal release good news लिखा था फवाद चौधरी ने।
नहीं, इस पर यहाँ लोग भी बात कर रहे हैं, बिल्कुल बोलिए।
आज भी उन्होंने जो है मोर पावर हैशटैग।